हेलो फ्रेंड्स, मैं टिकी और जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में मेरे जो अपर लिप्स क्लीन किया था, उसी वीडियो में मैंने आपको बोला था कि मैं आगे चल के आपको प्रॉपर waxing का तरीका बताऊंगी। तो मैं अपने हाथ पर आज अप्लाई करके दिखाऊंगी, आप लोगों को सही तरीका भी बताऊंगी, तो आप देख लीजिए। तो waxing कोई इतना बड़ा चीज़ भी नहीं है जो सिर्फ हम पार्लर के ऊपर ही डिपेंडेड होके रहे। कहीं जाना होता है तो कोई स्पेशल ओकेजन होता है तो हमें waxing की ज़रूरत होती है। तो जैसे कि मैं कुछ, मैं ज़्यादातर घर में ही कर लेती हूँ, अगर बहुत इमरजेंसी ना हो, मेरे पास तो ऐसे भी वक्त ही नहीं होता है, तो इसीलिए मैं कुछ चीज़ें ऐसे मैं घर में ही रख लेती हूँ, जैसे कि जब कभी भी ज़रूरत पड़े तो मैं अपने टाइम के हिसाब से, अपने घर को देखते हुए, अपने फैमिली को देखते हुए, बच्चों को देखते हुए, उसी उसी हिसाब से टाइम निकाल लेती हूँ और घर में ही कर लेती हूँ। लिप्स मैंने आपको क्लीन करके वो कोल्ड वैक्स से दिखाई थी, वो छोटा एरिया था, फटाफट करना था, बिना इसी के करना था, वो हो गया, सुविधा होता है। तो लेकिन हाथ पैर का अगर करवाना है तो ज़्यादा एरिया करवाना है तो मैं तो बोलूँगी हॉट हॉट वैक्स से ही कीजिए, क्योंकि कोल्ड वैक्स से अच्छे से क्लीन करता है। और मैं फिर अभी बता देती हूँ waxing के लिए कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है। जैसे कि ये मेरे पास है एक वैक्स हीटर, इसे वैक्स हीटर बोला जाता है। तो देखिए इस तरह का है, इसका ढक्कन भी है। तो ये आपको आ जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े तीन सौ चार सौ के अंदर आपको आ जाएगा। बस ये एक बार ही ख़रीदना होता है। हॉट वैक्स का डिब्बा है, मैं हमेशा बड़ा डिब्बा ला के रख देती हूँ घर पे, का सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ का है, तो क्वांटिटी भी अच्छा रहता है। ये हनी वैक्स है, हनी हॉट वैक्स। तो आप दूसरे ब्रांड के भी ला सकते हो, मुझे इसमें ही काम चल जाता है तो मैं ये ला देती हूँ। और ये एक स्पैचुला, स्पैचुला की जगह पे आपको मैंने पिछली वीडियो में दिखाए थे जो फ्लैट वाला स्पून भी यूज़ कर सकते हैं। तो हीटर अगर ख़रीदना होता है तो आप ख़रीदते हैं तो स्पैचुला भी एक ले आइए, कोई दिक्कत नहीं है। और ये पाउडर, कोई सा भी पाउडर, और ये waxing का स्ट्रिप ऐसे होता है, देखिए दिखा देती हूँ, गौर से देखिएगा तो आप एक तरफ थोड़ा प्लेन वाला होगा, एक तरफ थोड़ा गड्ढा गड्ढा होके होगा। तो ये आपको ध्यान से देखना होगा, ज़्यादा डिफरेंस पता नहीं चलेगा, पर अच्छे से आप देखोगे तो पता चल जाएगा। इस तरफ थोड़ा दुरदुरा है, मतलब थोड़ा गड्ढा गड्ढा है, उसी की तरफ से हमें waxing स्ट्रिप यूज़ करना है, लगा के खींचना है, ठीक है। इसे तो मैं बताती रहूँगी, उसके उसके चलते यहाँ पे हीटर पे ऑन करके वैक्स भी डाल देते हैं, उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा गर्म होने में।
देखिए, ये इस फॉर्म में होता है। मैं काफ़ी बार यूज़ कर चुकी हूँ। वैक्स करते टाइम नी, नीचे कुछ पेपर डाल दीजिए, नहीं तो जहाँ पे भी करेंगे आप वहाँ पे चारों तरफ लग जाएगा। ये मैंने निकाल लिया जितना निकालना था। स्पैचुला को निकाल दीजिए पोंछ के, नहीं तो ये बहुत गर्म हो जाएगा और, और जब आप लगाओगे तो स्किन जलने का डर रहता है। चलिए वैक्स तो अभी गर्म हो रहा है, इसी बीच मैं आपको बता देती हूँ किस तरह से अप्लाई करना है हमें। वो तो करके मैं दिखाऊंगी ही, तो पहले से ही थोड़ा बता देती हूँ। आप सबके हाथ पैरों का हेयर डायरेक्शन एक जैसे नहीं होता है, तो आप थोड़ा ध्यान से देखिए आपके हाथों का या पैरों का हेयर डायरेक्शन किस तरफ है। तो आपका हेयर डायरेक्शन जिस तरह से है वैक्स को उसी तरफ से ही अप्लाई करना है। जैसे कि मेरे हाथों में इस तरफ है, मैं थोड़ा ध्यान रखिए गर्म हो रहा है तो आप नॉर्मल आप जैसे लगा पाओगे, पूरा ठंडा करके भी नहीं, ज़्यादा गर्म भी नहीं। स्किन जल भी सकता है, रैश भी हो सकता है, तो उसी के हिसाब से आपको लगाना है। वैक्स एक डायरेक्शन में लगेगा और जो जिस तरफ दुरदरा है उसको आप इस तरह से चिपकाओगे वैक्स के ऊपर, नीचे के तरफ ज़्यादा छोड़ोगे, क्योंकि वैक्स तो लगा हेयर के एक डायरेक्शन में, पर ये स्ट्रिप जो है खींचा जाएगा ऑपोजिट डायरेक्शन में, जैसे कि ऐसे खींचा जाएगा। तो मैं करके भी दिखाऊंगी आपको, अभी पहले से बता दी हूँ। अभी वैक्स गर्म हो गया है तो मैं इस स्विच को ऑफ कर देती हूँ। थोड़ा सा मिलाइए। मैंने पाउडर यूज़ नहीं किया है, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। waxing से पहले जहाँ पे भी वैक्स करना है, waxing करना है, वहाँ पे अच्छे से पाउडर लगाइए। हो गया। थोड़ा फूक लगा दीजिए। देखिए, हो गया। इस तरफ़ से मैं लगा रही हूँ। देखिए, मैं ऑपोजिट डायरेक्शन में अभी खींचूँगी। फटाफट खींचना है, लेट नहीं करना है। देखिए, बहुत नरम बाल है तो शायद आपको दिखाई ना दे, पर निकल रहा है। जितना जल्दी जल्दी आप कर पाओगे उतना अच्छा है। ये बहुत सेंसिटिव और सॉफ्ट एरिया होता है, ध्यान से कीजिएगा। शायद आपको देख के लगता हो ये तो बहुत मुश्किल है, मतलब ऐसे घुमा के खुद कैसे करेंगे आप। एक दो तीन बार आप अपने से कर लोगे तो मन नहीं करेगा वहाँ पे जाके वो जिस तरह से <laughs> खींचेंगे आपका, मतलब आपको कितना पेन हो रहा है, क्या हो रहा है, उनको तो पता नहीं चलेगा। ऊपर का तो हो गया मेरा। अभी ये ये पर्सन जो है, मेरा हेयर का डायरेक्शन इस तरफ है, इस तरफ है मेरा डायरेक्शन हेयर का, तो मैं वैक्स अप्लाई करूँगी इस तरफ से। जनरली क्या करते हैं तो यहाँ से शुरू करके ऐसे ऐसे वैक्स लगा देते हैं और खींच देते हैं, तो वो अच्छे से क्लीन भी नहीं होगा, हेयर नहीं निकलेगा उससे, आधा आधा छूट जाएगा। मतलब डीपली जितना निकलना होता है हेयर को उस तरह से नहीं निकलेगा, वो छोटा छोटा होकर रह जाएगा। फिर मैं इस एरिया में अप्लाई करती हूँ वैक्स। देखिए हो गया। इसको मैं इस तरफ से खींचूंगी। देखिए यहाँ पे सीधा सीधा लगा दूँगी। और एक चीज़ की ध्यान हमेशा रखिए, हम क्या करते हैं, जहाँ पे हेयर होता है उसी जगह पर ही वैक्स करके छोड़ देते हैं, और जहाँ पे हेयर नहीं होता है वहाँ पे तो ज़रूरत नहीं है बोल के छोड़ देते हैं। तो आ, नहीं, ये मत कीजिए, क्योंकि waxing सिर्फ हेयर रिमूव नहीं करता है, जितना भी मेल जमा होता है, डेड सेल जितना भी जमा हुआ होता है वो सब निकालने में ये मदद करता है। देखिए पूरा हाथ मेरा बहुत इजीली हो गया, बस यहाँ पे ही बाकी है, यहाँ पे भी कर देती हूँ। हो गया पूरा। मैंने चूड़ी और ये रिंग नहीं निकाला है, अगर आपको निकालना हो तो आप निकाल सकते हो। मेरा हो जाता है तो मुझे निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये हाथ तो हो गया। आपको लगता होगा कि ये हाथ शायद मुश्किल होगा करने में, कोई दिक्कत नहीं है, ये हाथ भी हो जाएगा आराम से। देख लीजिए, देखिए ये थोड़ा ठंडा, ये थोड़ा ठंडा हो गया था तो इसको फिर से गर्म कर ली मैं, और अभी अप्लाई करूँगी, बंद कर दूँगी। इस हाथ पे भी अप्लाई कर लेते हैं। देखिए खुले बाल थे, waxing में प्रॉब्लम हो रहा था तो मैं इसको क्लच कर दी। चलिए ये हाथ भी आराम से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ध्यान से, इस हाथ का हेयर का डायरेक्शन इस तरफ है। ये ज़्यादा चिपचिप हो जाए तो इसे फोल्ड कर दीजिए, दूसरे तरफ से कीजिए। ध्यान रहे हाथ पैर के waxing करते टाइम ऐसे चला के कीजिएगा। यही वजह है कि ज़्यादातर हम पार्लर चले जाते हैं, घर में अगर एसी ना हो तो पार्लर जाके करना बेहतर रहेगा। हाथ मेरे पूरा ड्राई थे, कुछ भी मॉइस्चराइज़र या कुछ अप्लाई नहीं की थी मैं, तो इसी के वजह से अच्छी तरह से क्लीन हो गया। अच्छी तरह से हो जाने के बाद अच्छे से कोई गीले कपड़े से पोंछ लीजिए या तो फिर धो लीजिए। तो धो के फिर सूखा टॉवल से पोंछ के आप कोई सा भी मॉइस्चराइज़र या लोशन लगा लगा के छोड़ दीजिए। आपको कुछ भी मेरे वीडियो से अगर जानकारी मिली हो, कुछ भी सीखने को मिले हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।
फ्री है, कोई कोई चार्जेस नहीं है। तो सब्सक्राइब भी जो नए हैं सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और बेल के घंटी को भी ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और आप देख पाएँ। तो चलिए फिर मिलते हैं।